Hello friends, welcome to my channel vbafun। और जैसा कि आप लोग इस एप्लीकेशन को देख के समझ गए होंगे कि ये ऑलरेडी मैंने पहले बता रखा है, बट आप लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि हम userform में dynamic event, click event add तो कर लेते हैं क्लास मॉड्यूल को यूज करते हुए, लेकिन क्या अगर हम सीट में, जैसे कि सीट में आप देख रहे हैं कि जैसे ही हम आइटम को सिलेक्ट कर रहे हैं हमारे पिक्चर तो इंसर्ट हो जा रहे हैं, लेकिन डायनामिक तरीके से इसमें हम Click Event कैसे ऐड करें Excel सीट में। मैं आप लोगों को पहले बता दूं कि Excel सीट में Click Event बनाने के लिए आपको क्लास मॉड्यूल बनाने की जरूरत नहीं है। तो इसको हमने बनाया कैसे है, इसको जानने के लिए आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। तो चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं। और एक रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर ले और वीडियो आपको यूजफुल लगे तो एक लाइक देना ना भूले। साथ में अगर आपको लगता है कि यह वीडियो ज्यादा यूजफुल है तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ इसे जरूर शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आप लोगों के द्वारा एक क्वेश्चन पूछा गया था जो ये एप्लीकेशन है इसमें हम dynamically क्या कर रहे हैं कि एक इमेज इंसर्ट कर रहे हैं और उसके साथ जब उस पर हम क्लिक कर रहे हैं तो हमारे आइटम भी यहाँ पे ऐड हो रहे हैं। प्लस जो आइटम यहाँ पे ऑलरेडी एडेड है उस पर अगर हम दोबारा क्लिक करते हैं तो इसकी क्वांटिटी जो है ऑटोमेटिक बढ़ जाता है। तो ये चीजें मैंने userform में बनाया था, लेकिन आप लोगों के द्वारा पूछा गया एक क्वेश्चन था कि अगर हम अपने सीट में, यानी इस सीट में अगर हम इमेज इंसर्ट कर लें और इस इंसर्ट कर लें तो इसमें हम डायनामिक तरीके से इवेंट कैसे ऐड कर सकते हैं। अब सपोज दैट मान लो कि आपके userform में जो इवेंट ऐड हो रहा है यहाँ पे, आप लोगों को पता होगा कि जो इवेंट ऐड हो रहा है वो कैसे ऐड हो रहा है, क्लास मॉड्यूल के थ्रू, जो हमने क्लास मॉड्यूल में कोड को डिफाइन किया है और फिर इसको सेट किया है अपने userform में। और ये मैंने कैसे किया है, अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा पहले ये दोनों वीडियो को आप जरूर देखें, जिससे कि ये आज के वीडियो का कॉन्सेप्ट और मेथड समझने में आपको बहुत ज्यादा आसानी होगी, राइट। तो चलिए करेंगे क्या हम, हम इस पे हम बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे डायरेक्टली आज सीट पे कि सेम फंक्शन हम सीट में कैसे बना सकते हैं। तो देखिए जैसे हमने यहाँ पे एक टेम्पोररी बना लिया है, तो ये काम करते हैं, ये सभी फोटोज को हम अब डिलीट कर देते हैं। यहाँ हमने जो पुराना वाला जो मेरा एप्लीकेशन था इसमें हमने क्या किया था, इसके कोड में जाके देखेंगे तो देखिए सबसे पहले हमने क्या किया था, जो हमारे कॉम्बो बॉक्स में जो वैल्यू है टेक्स्ट वन में, यहाँ पे आप देखेंगे टेक्स्ट वन में जो वैल्यू है वो वैल्यू हम कहाँ भेज रहे हैं, तो इस पे जब हम डबल क्लिक करेंगे तो पता चलेगा सीट वन के रेंज आई टू में, मतलब सीट वन हमारा ये है, इसके रेंज आई टू में, और इसके बेस पे हम एडवांस फिल्टर चला रहे थे, राइट। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि वो वीडियो देखना बहुत जरूरी है जिससे कि इसका कॉन्सेप्ट आपको पूरा समझ में आएगा। तो हम एक काम करते हैं, इस सभी कोड को, इसके कोड को हम यहां से लेके यहां तक कॉपी कर लेते हैं सबसे पहले, और एक नया मॉड्यूल लेते हैं और यहाँ पे एक कोड बनाते हैं सब इंसर्ट इमेज, और इस कोड को पेस्ट कर देते हैं। तो हम एक काम करते हैं, इस कोड को सबसे पहले तो डिजेबल कर देते हैं, क्योंकि ये कोड लास्ट में बताएंगे कि ये ऐसा क्यों लिखा गया है और ये कोड क्यों लिखा गया है, ठीक है, ओके। और अगर आपने ये वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा कि ये कोड हमने क्यों लिखा था, राइट। अब सबसे पहले मुझे क्या करना है, सीट वन के रेंज आई टू में कौन सी वैल्यू लेके जाना है, मी डॉट टेक्स्ट वन से गया था जब userform में था, लेकिन अगर हम सीट से करना चाहेंगे तो सीट में हम कहां से कर रहे हैं, ये हम ड्रॉप डाउन बनाए हैं। ड्रॉप डाउन कैसे बनाते हैं, तो डाटा में जाके, डाटा वैलिडेशन में जाकर आप यहाँ पे लिख सकते हो, या आप कोई रेंज का एड्रेस भी दे सकते हो। तो मान लीजिए जैसे ही हमने वेजिटेबल किया, तो पहला तरीका है कि कोड से आप कीजिए, तो sheet one range I two equal to क्या कर दोगे आप, sheet four dot range G two. यहाँ पे आप देखेंगे ये जी टू है, और सीट फोर मैंने क्यों दिया, क्योंकि देखिए पीओएस जो लिखा हुआ है यहाँ पे वो कौन सा सीट है, फोर है, कि sheet one dot range I two equal to sheet four dot range G two, यानी इसमें जो भी वैल्यू है वो वैल्यू कहाँ चला जाए, सीट वन के जी टू में। अब इसमें क्या करते हैं, एक काम करते हैं, इन सभी को सबसे पहले हम कमेंट आउट कर देते हैं, और कमेंट आउट करने से पहले मैं एक काम करता हूं, ये वाला कोड डिलीट कर देता हूं, क्योंकि ये किसके लिए था, userform के लिए था, तो userform की जरूरत नहीं है। और ये जो है ये बेसिकली क्या है, ये क्लास मॉड्यूल के लिए था, तो ये क्लास, क्योंकि यहाँ पे हम क्लास मॉड्यूल का यूज नहीं करेंगे तो ये भी कोड यहाँ पे जरूरत नहीं है। यह समझाने के लिए हम आपको रखते हैं कि जब हम इसमें जो डायनामिक माइक्रो को, जो कोड को हम ऐड करेंगे वो कैसे ऐड होगा, उसके लिए हम ये रखते हैं आपको समझाने के लिए। तो अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे ये तो आ गया, लेकिन जब हम इसमें चेंज करें तो ये ऑटोमेटिक क्या होना चाहिए, यहाँ पे आ जाना चाहिए, तो ये आ नहीं रहा है। तो हम क्या करेंगे, हम सीट के इवेंट में जाएंगे, कौन से सीट के, तो सीट फोर के इवेंट में जाएंगे और यहाँ पे चेंज इवेंट करेंगे। तो यहाँ पे वर्कशीट को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे करेंगे चेंज इवेंट, और यहाँ पे लिखेंगे हम if not intersect target comma range G two is nothing and range G two not equal to empty, then, then क्या हो, हमारा जो ये कोड हमने स्टार्ट किया है लिखना, ये वाला इंसर्ट इमेज, ये कोड रन करना चाहिए, राइट। तो हम यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे कर देंगे पेस्ट। ये ध्यान रखिएगा कि हमने कहा किया है, वर्कशीट के चेंज इवेंट में, सीट फोर के वर्कशीट के चेंज इवेंट में। अब इसमें क्या होगा, सपोज दैट मान लीजिए यहाँ पे मॉड्यूल में चलिए और सभी को एक बार कमेंट आउट कर देते हैं, फाइन। अब अगर जैसे ही आप यहाँ पे चेंज किए वेजिटेबल, तो देखिए सीट वन में यहाँ पे क्या आया, वेजिटेबल नहीं आया। क्यों नहीं आया, चलिए देखते हैं कोड में क्यों नहीं आया। क्योंकि हमने सभी को कमेंट आउट कर दिया था। तो हमें इसे क्या करना है, नॉन कमेंट कर देना है कि ये कोड हमें रन कराना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे फ्रूट किए तो आप सीट वन में देखेंगे ये फ्रूट आ गया। और इससे बेनिफिट क्या है कि अगर कोई इसे डिलीट भी कर देता है या इसे कोई डिलीट भी कर देता है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हम जैसे ही यहाँ पे चेंज करेंगे तो ये क्या हुआ, यहाँ पे वेजिटेबल आ गया। ओके, उसके बाद हमने क्या किया था, फिल्टर आइटम रन किया था। तो सेम ये, ये चीज रहेगा यहाँ पे। और फिल्टर आइटम क्या है, फिल्टर आइटम हमने मॉड्यूल में बनाया था एक, कि इसके बेस पे जो हमारा डाटा है वो कहाँ से फिल्टर हो, यहाँ से फिल्टर हो, और जो आइटम यहाँ पे हो वो सारा आइटम उठा के यहाँ पे डाल दे, राइट। अब जो है, अब जो है यहाँ पे चलेंगे और जैसे ही आप इसमें डबल क्लिक करके इंटर करेंगे तो देखिएगा सीट वन में यहाँ पे वेजिटेबल से रिलेटेड सारा आइटम आ गया। और इसी में अगर आप फ्रूट करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे फ्रूट से रिलेटेड सारा आइटम यहाँ पे आ गया, राइट। ओके, ये सारी चीजें डिटेल में मैंने बना रखी है और बता रखा है इसी दोनों वीडियो में। अब हम क्या करेंगे, ऐड इमेज करेंगे। तो ऐड इमेज के लिए हमें सबसे पहले क्या डिसाइड करना होगा कि जो इमेज इंसर्ट हो रहा है इस पेज में, जो कोई भी इमेज मान लीजिए कि हम इंसर्ट करते हैं अभी, अब ये इमेज जो है ये कहाँ पे रहना चाहिए, यहाँ पे रहना चाहिए, यहाँ से स्टार्ट होना चाहिए, यहाँ से स्टार्ट होना चाहिए, या यहाँ से स्टार्ट होना चाहिए, या यहाँ से स्टार्ट होना चाहिए। ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि ये कहाँ से स्टार्ट होना चाहिए। तो जहाँ से स्टार्ट होना चाहिए उसका मुझे लेफ्ट पोजीशन और टॉप पोजीशन पता होना चाहिए। तो हम userform में तो आसानी से पता कर लेते हैं कि लेफ्ट पोजीशन और टॉप पोजीशन क्या है। जैसे इस userform में हम आसानी से कैसे पता करते हैं, कोई भी कंट्रोल आप इंसर्ट कर लीजिए यहाँ पे और इसका आपको पता करना है कि इसका लेफ्ट पोजीशन क्या है और इसका टॉप पोजीशन क्या है, यानी लेफ्ट से ये कितना दूर है और टॉप से ये कितना दूर है। ये कहाँ से पता चलता है, यहाँ पे जाएँगे तो देखिए टॉप यहाँ पे लिखा हुआ है, टॉप कितना है 140 हो गया और लेफ्ट कितना हो गया 18 हो गया। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, तो हम इस कोड में मैनुअली लिख दिए थे, लेकिन यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे मुझे सेल है और यहाँ पे इसका लेफ्ट और टॉप पता नहीं चलेगा पॉइंट में। तो इसके लिए हमें क्या करना है, सिंपली कोड के थ्रू हमें पता करना है कि इसका लेफ्ट पोजीशन क्या होगा, टॉप पोजीशन क्या होगा। तो इमेज 100 के बदले में आप यहाँ पे कर देंगे सीट फोर डॉट रेंज, कहाँ पर रखना है मुझे, इस एफ में और 4 नंबर रो में रखना है, तो एफ फोर डॉट टॉप, ठीक है। फिर इसी को कॉपी कर लीजिए और इसका लेफ्ट क्या हो जाएगा, लेफ्ट हो जाएगा डॉट लेफ्ट। ये मैंने बता रखा है, लास्ट वीडियो में बताया है, जब हम इमेज को इंसर्ट करते हैं तो किसी भी सेल का लेफ्ट और राइट टॉप पोजीशन निकालना हो तो हम टॉप और लेफ्ट का यूज करते हैं, राइट। और ये लाइन आइटम जो है, इमेज लाइन जीरो है, ये हम आगे चल के आपको बताएंगे कि इसकी जरूरत क्यों है। ओके, अब जब एक बार ये हो गया, अब मुझे क्या चाहिए? हमें चाहिए कि यहाँ पे जो सीट वन में जो आइटम जितने भी फिल्टर हुए हैं वो सारा का सारा आइटम इंसर्ट हो। तो इंसर्ट होने के लिए क्या होगा, यहाँ पे हमने क्या दिया है, पिक्चर का पाथ दे रखा है, राइट। तो ये क्या करेंगे, अगर हम इसमें लूप चलाएं, यहां से लेके नीचे तक लूप चलाएं और सबके पाथ को यहां से देखते हुए उस फोटो को इंसर्ट कर दे सीट में, तो कैसे करेंगे? तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लास्ट रो हम निकालेंगे। तो लास्ट रो किसका निकालेंगे, सीट वन का ही निकालेंगे और के नाइन नाइन का। उसके बाद एक लूप चलाएंगे फॉर आइटम इक्वल टू कहां से, टू टू लास्ट रो। क्यों टू टू लास्ट रो? क्योंकि दो से लेके लास्ट रो तक इसका सारा का सारा फोटो इंसर्ट करना है। और उसके बाद यहां पे क्या करेंगे, सेट इमेज। अब ये कोड हमने लिखा था userform के लिए, लेकिन अब मुझे क्या करना है, किसमें इंसर्ट करना है, सीट फोर में। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सीट फोर, या देखिए इसी को समझिए और कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। यहाँ पे कीजिए सीट फोर हो गया, userform के बदले में सीट फोर हो गया। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, पिक्चर्स करना है, और पिक्चर को क्या करना है, इंसर्ट करना है। और कौन से पिक्चर को इंसर्ट करना है, यहाँ पे तो इमेज था, जो इमेज कंट्रोल था वो इंसर्ट करना था, लेकिन अभी मुझे इंसर्ट करना है क्या, पिक्चर। तो पिक्चर इंसर्ट करने के लिए पिक्चर का पाथ पता होना चाहिए। तो पिक्चर का पाथ मुझे कैसे पता चलेगा, जब पहला बार ये लूप चलेगा तो रो नंबर कौन सा होगा, दो होगा, राइट। और दो होगा, और किस कॉलम में आपका पाथ रखा हुआ है, ओ कॉलम में है। तो आप यहां पे क्या करोगे, sheet one dot range O and कौन सा रो नंबर, तो आइटम नंबर रो जो है डॉट वैल्यू। इससे क्या होगा, आपका इमेज जो है वो इंसर्ट हो जाएगा यहाँ पे, इस सीट में ये एप्पल जो है वो इंसर्ट हो जाएगा यहाँ पे। तो मान लीजिए इसको डिलीट कीजिए। अब हम करते हैं, इस काम करते हैं, यहाँ पे हम फ्रूट पे क्लिक करते हैं। ओके, फोर के बाद यहाँ पे इस एरर इसलिए आया है कि फोर हमने यहाँ पे किया था और इसको क्लोज नहीं किया था। तो क्लोज हम कैसे करेंगे, नेक्स्ट आइटम से, राइट। अब इसको रन कीजिए, फिल्टर चलेगा। फिल्टर चलने से क्या हुआ, यहाँ पे जो भी आइटम फ्रूट से रिलेटेड था वो आ गया। उसके बाद इमेज टॉप हो गया, इमेज लेफ्ट हो गया। तो आप यहाँ पे देखिएगा इमेज टॉप निकल गया 44 और इमेज लेफ्ट हो गया 244। अब ये लास्ट रो निकाला किसका, आपके इस डाटा का। तो लास्ट रो ये कितना है, सेवन है। उसके बाद हम क्या किए, एक लूप चला रहे हैं कि दो से लेकर लास्ट रो तक। अब जैसे ही यहाँ पे आपने इंसर्ट किया, इमेज पे आपने जैसे ही यहाँ पे एफेक्ट प्रेस किया तो देखिएगा यहाँ पे एक इमेज इंसर्ट हो गया है। लेकिन जब ये इमेज इंसर्ट हुआ तो इसका साइज वगैरह जो है, लेफ्ट पोजीशन, ये आना कहाँ चाहिए था, यहाँ पे आना चाहिए था। ये इमेज आपका यहाँ पे होना चाहिए। तो यहाँ पे होने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो विथ का यूज करेंगे कि विथ इमेज और इंड विथ ओपन कर लीजिए। अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले इसका नाम क्या होना चाहिए, तो नाम होना चाहिए इमेज एंड आइटम। हम वहां पे एक से स्टार्ट कर रहे थे, लेकिन हम यहाँ पे दो से ही क्यों स्टार्ट करना चाहते हैं? अगर हम किसी इमेज को इंसर्ट करेंगे, सपोज दैट मान लीजिए इसको डिलीट कर दो आप और इसे दोबारा से हम रन करते हैं। अगर हमने इसे रन किया तो ये इमेज आ गया, इसका नाम क्या है, पिक्चर 161, लेकिन इसका नाम मुझे डायनामिक रखना होगा, तभी तो रो नंबर वगैरह पता चल पाएगा कि किस रो का ये डाटा है। तो ये किस रो का डाटा है हमें कहां से पता चलेगा, इस आइटम रो से पता चलेगा। तो हम यहाँ पे इसका नाम क्या रख देंगे, इमेज एंड आइटम, यानी इमेज टू, मतलब इस दोनों को अगर आप सेलेक्ट कर ले तो क्या आया, इमेज टू। तो इस पिक्चर का नाम क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप देखिएगा जब हम कोड रन करेंगे तो यहाँ पे देखिएगा क्या आएगा इसका नाम। तो जैसे ही आप यहाँ पे एफिट प्रेस करेंगे तो अब इसका देखिए क्या नाम आ गया, यहाँ पे इमेज टू आ गया, राइट। अब इमेज टू आ गया तो इसका हम क्या करेंगे, विड्थ पहले सेट करेंगे, विड्थ और हाइट, क्योंकि ये बहुत बड़ा है तो ये छोटा होना चाहिए। तो इस कोड को थोड़ा सा यहाँ विड्थ हाइट पर चलिए और रन करते हैं। तो विड्थ और हाइट हो गया, लेकिन एक चीज नोटिस किया आपने कि इसका हमने कोड में तो लिखा है कि विड्थ जितना होना चाहिए उतना ही हाइट होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे देखिए कि विड्थ थोड़ा ज्यादा लग रहा है और हाइट थोड़ा कम लग रहा है। और इस पिक्चर फॉर्मेट में भी जाएंगे तो यहाँ देखिए ये एक इंच है इसका हाइट, और जबकि जो इसका विड्थ है वो 1.85 है, यानी एक बराबर नहीं है। ये क्यों नहीं है, क्योंकि इसका जो लॉक एस्पेक्ट रेशियो है ये ट्रू किया हुआ है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसी नाम से पहले हम यहाँ पे करेंगे सीट फोर डॉट शेप्स, और शेप का नाम हमने क्या रखा था, इमेज आइटम। तो हम यहाँ पे करेंगे image and item dot lock aspect ratio equal to M S O false. अब इसको दोबारा से हम यहां से कोड रन करते हैं। अब इसे अगर आप अभी रन करेंगे तो देखिए क्या हुआ, इसका जितना हाइट है उतना ही विड्थ है। अब लेकिन ये इमेज यहां आना चाहिए था, लेकिन अभी है कहां, यहां पे है। तो इसको यहां पे लाना है, तो यहां पे लाने के लिए क्या करेंगे, इसका टॉप हम चेंज कर देंगे और इसका लेफ्ट चेंज कर देंगे, राइट। तो ये क्या है, इसके बारे में मैंने लास्ट, अभी इससे पहले जो रिसेंट वीडियो है, लास्ट वीडियो, इसमें मैंने डिटेल में बताया है। तो टॉप और हाइट इसको हम चेंज कर देंगे। तो अभी आप देखेंगे ये चेंज हुआ, तो ये देखिए ये आपका एफ के ऊपर, यहाँ पे देखिए एफ के ऊपर आ गया और लेफ्ट कितना आया, एफ, एफ का जो से कॉलम है उसी में लेफ्ट आ गया ये। चलिए ये पहला फोटो तो इंसर्ट हो गया, राइट। अब देखिए ये जो कोड है, ये कोड आपके किसके लिए था, ये userform के लिए था। इसकी काम, इसका काम सीट में नहीं है तो इसको हम हटा देंगे, राइट। अब दोबारा से इसको आप रन करेंगे तो दूसरा फोटो जाएगा, इंसर्ट होगा, लेकिन ये देखिए ये फोटो ठीक इसके ऊपर ही इंसर्ट हो गया, जबकि ये फोटो कहाँ होना चाहिए था, यहां होना चाहिए था, राइट। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए यहां पे हमने क्या किया है, Image left equal to image left plus I M G width, यानी जो पहले इमेज इंसर्ट हुआ है उसका विड्थ लो, यानी जो यहाँ पे ऑलरेडी इंसर्ट है इसका विड्थ जो भी है, कितना विड्थ हमने रखा था 80, तो मतलब कि इमेज लेफ्ट अगर 80 है, चाहे जो भी है, इमेज लेफ्ट यहाँ पे है sheet four range F four dot left, उसमें प्लस कर देगा उस इमेज का विड्थ, प्लस थोड़ा सा गैप देने के लिए हम प्लस फाइव कर देंगे। तो अभी अगर हम यहाँ पे चलें और इसको रन करें तो अभी ये एरर देगा क्योंकि ये कोड खत्म हो गया है। तो हम इसको डिलीट करते हैं और दोबारा से इसे रन करते हैं। तो यहाँ पे देखिए पहला फोटो आपका इंसर्ट हो गया, ठीक है। अब दूसरा फोटो इंसर्ट हो गया तो दूसरा फोटो इसके साइड में आ गया, राइट। और इसी तरह तीसरा भी आ गया, चौथा भी आ गया, जितना भी फोटो है वो सारे के सारे फोटो यहाँ पे आ गए, राइट। चलिए ये सारे फोटो आ गए, लेकिन userform में हमने बताया था कि ये तीन फोटो जो है वो तो ऊपर था, लेकिन ये तीन फोटो यानी एक रो में केवल तीन ही फोटो आ रहे थे, बाकी ये नीचे आना चाहिए। मतलब क्या है कि तीन इंसर्ट होने के बाद इसका टॉप पोजीशन क्या हो जाना चाहिए, जैसे लेफ्ट पोजीशन हमने चेंज किया है उसी तरह इसका टॉप पोजीशन चेंज होना चाहिए। तो कैसे चेंज होगा, तो चलिए सबको पहले एक बार डिलीट कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं। अब देखिए अब यहाँ पे हमने कहा था ना कि इमेज लाइन एक वेरिएबल हम लेंगे, क्यों, इमेज लाइन जीरो है और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, image line equal to image line plus one, मतलब कि अगर एक इंसर्ट, एक इमेज इंसर्ट हो जाए तो इमेज का लाइन हमें पता चलता रहे कितने पिक्चर इंसर्ट हो गए। तो मान लीजिए कि आपका तीन जब हो जाएगा, जैसे ही यहाँ पे तीन होगा तो ये कंडीशन क्या होगा, शुरू हो जाएगा। मैंने क्या कहा, if image line equal to three then image left क्या होना चाहिए, तो इमेज लेफ्ट यहाँ पे जो हमने स्टार्टिंग में दिया था, सबसे पहले स्टार्टिंग में, तो ये शुरुआत हो जाना चाहिए। मतलब कि अगर कोई यहाँ पे सपोज दैट मान लीजिए कि अभी इसको आप कमेंट कर दीजिए और रन करता हूं मैं इससे दोबारा से। अब जैसे ही ये चौथा इंसर्ट होते कहां होना चाहिए, जो इसका लेफ्ट पोजीशन, लेफ्ट पोजीशन यहां से इधर होगा, तो लेफ्ट पोजीशन जो इसका था वही इसका हो जाना चाहिए। तो यानी कहने का मतलब कि लेफ्ट पोजीशन को हमें रीसेट कर देना है, राइट। तो रीसेट करने के लिए क्या करेंगे, इसको डिलीट करते हैं। रीसेट करने के लिए सिंपली जो इमेज लेफ्ट है उसको हम कॉपी करके यहाँ पे हम डाल देंगे, यहाँ पे हम डाल देंगे, राइट। अब इमेज टॉप हमें क्या होना चाहिए, तो इमेज टॉप ये होना चाहिए कि जो भी इमेज है, जो इमेज इससे पहले है, मान लीजिए कि इसके पहले यहाँ पे ये फोटो है, अभी तो हो गया क्योंकि ये कोड काम करना शुरू कर दिया है, ये इमेज है। अब मान लीजिए कि इसके बाद ये फोटो इंसर्ट हुआ, तो ये इसका लेफ्ट तो हमने यहाँ कर दिया, लेकिन टॉप हमें कितना चाहिए? तो टॉप हमें चाहिए कि इसका टॉप जो भी है, ये टॉप मान लीजिए कि जो भी होगा, इस शेप का जो भी टॉप होगा, इसका या इसका, दोनों का टॉप बराबर होगा, प्लस इसमें इसका विड्थ, सॉरी इसका हाइट क्या है वो प्लस करना होगा। तो हाइट इसका हमने क्या दे रखा है, हमें पता है कि इसका हाइट 80 है, तो हमने यहाँ पे क्या किया, 80 प्लस फाइव, पांच जैसे यहाँ एक्स्ट्रा दिया है वैसे ही हमने यहाँ पे 5 प्लस करके 85 कर दिया है। तो इमेज टॉप में प्लस 85 कर दिया, तो क्या हो गया, ये यहाँ पहले आया, फिर यहाँ से नीचे आके यहाँ पे ऐड हो गया, राइट। और उसके बाद हमें क्या करना है, इमेज लाइन को फिर से जीरो करना है। फिर से जीरो क्यों करना है कि मान लीजिए कि आपके पास यहाँ 6 है, सपोज दैट मान लो 6 है, या एक काम करता हूं मैं इसको 7 कर देता हूं, मान लीजिए कि इस वेजिटेबल को फ्रूट कर देता हूं, ठीक है, और इस फोटो को अभी मैं डिलीट कर रहा हूं। अब इस पे हम डबल क्लिक करके जैसे ही इंसर्ट करें तो ये क्या हुआ, 3 यहां था, 3 उसके नीचे आया, उसके बाद एक नीचे आया, राइट। क्यों कि हर 3 लाइन के बाद अपना ये रो चेंज कर रहा है। फाइन, गुड। क्लास मॉड्यूल था, इस userform में हमने क्या देखा था कि यहाँ पे जो ये कोड था, ये वाली जो कोड था वो क्या था, ये मेरा क्लास मॉड्यूल था। इसको अगर हम हटा दें और इस कोड को रन करें यहाँ पे, तो अब आप इस पे क्लिक करेंगे तो कोई काम नहीं करेगा। फाइन, क्यों नहीं काम कर रहा है? क्योंकि इसमें इवेंट ऐड नहीं हुआ। तो ये इवेंट हमने कहाँ बनाया था? तो ये इवेंट हमने बनाया था पिक्चर इवेंट में। तो पिक्चर इवेंट में बेसिकली क्या है, क्लास मॉड्यूल है क्या, वो एक अलग कोड होता है जो कोड उस बटन में dynamically ऐड करने के लिए यूज किया जाता है क्लास मॉड्यूल को। तो userform में आपको डायनामिक यूज करने के लिए क्लास मॉड्यूल यूज करना होता है। लेकिन सीट में इसी काम को करने के लिए सीट में क्या है, चलिए तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको हटा देंगे क्योंकि ये सीट के लिए काम नहीं करेगा। तो हमें क्या करना होगा, क्लास मॉड्यूल की तरह ही कोड यहाँ पे भी लिखना होगा। तो चलिए एक कोड हम बनाते हैं यहाँ पे कि सब इवेंट कोड। इवेंट कोड का मतलब देखिए कुछ भी नाम आप दे सकते हैं, मैं जस्ट आपको बताने के लिए बता रहा हूं। अब यहां पे मान लीजिए मैं कर दूं message box application dot caller. ये एप्लीकेशन डॉट कॉलर का मतलब क्या होता है कि जिस, ये बेसिकली शेप या पिक्चर पे यूज होता है कि उस शेप का जो भी नाम होगा वो आपको बताएगा, यानी उसके आइडेंटिटी को बताता है। अगर इसके डिटेल के बारे में जानना है तो F1 प्रेस करके आप Microsoft Office के डॉक्यूमेंटेशन में जाएंगे तो यहाँ पे एप्लीकेशन कॉलर प्रॉपर्टी के बारे में आपको बताएगा कि ये क्या करता है। जैसे देखिए कि application dot caller dot address, application dot caller मतलब कि जो इमेज है उसके डिटेल को वो बताता है, राइट।
ओके, अब मान लीजिए कि ये कोड तो यहाँ आ गया। अब इस कोड को आप क्या करोगे, मैनुअली अगर करते हो तो क्या करते हो, आप यहाँ पे जाओगे, मान लो कि यहाँ पे इंसर्ट कर लो और इसमें असाइन माइक्रो करके इसको आप पेस्ट कर लोगे। ओके हो गया। अब अगर आप इस पे क्लिक करोगे तो क्या आया, इमेज टू आ गया, लेकिन इस पे क्लिक कर रहे हो तो नहीं आ रहा है। तो आप बार बार जितना बार क्लिक करोगे उतनी बार जाकर कोड तो इसमें ऐड नहीं करोगे, आपको डायनामिक ऐड करना है, राइट। तो डायनामिक ऐड करने के लिए क्या करेंगे, तो चलिए सबसे पहले इसको वेजिटेबल कर दें। डायनामिक ऐड करने के लिए जैसे userform में हमने क्लास मॉड्यूल को सेट किया था, उसी तरह हमें यहाँ पे क्या करना है, dot OnAction, on action equal to कौन सा कोड, कौन सा क्लास मॉड्यूल आपको यूज करना है। तो यहाँ पे हमें कौन सा यूज करना है, इवेंट कोड। तो हम यहाँ पे करेंगे इवेंट कोड, स्ट्रिंग में देना है। अब इससे क्या होगा कि ये ऑटोमेटिक dynamically तरीके से सारे इमेज में जो आपका कोड है वो ऐड हो जाएगा। तो जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो देखिए, अगर आप अब इस पे क्लिक करेंगे तो ये इमेज टू आया, इस पे क्लिक करेंगे इमेज थ्री है, यानी जो इसका नाम है, आप इसका देखिए सेलेक्ट कीजिए, ये क्या नाम है, इमेज फोर है। तो अब अगर इस पे क्लिक करेंगे तो इमेज फोर आ गया, राइट, फाइन। अब इसे डिलीट कीजिए। तो ये यहाँ का काम हो गया। अब मुझे चाहिए कि जब हम इस पे क्लिक करें तो यहाँ पे आइटम सारा ऐड होना चाहिए। तो चलिए एक बार हम क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे हम क्लिक कर रहे हैं तो क्या आ रहा है, इमेज टू आ रहा है। तो आप मुझे बताइए, हालांकि ये चीजें userform में हम मेथड बता रखे हैं कि कैसे आप डाटा को यहाँ पे ला सकते हो। अगर इमेज टू है इसका नाम, इसका मतलब क्या है कि मतलब इसमें हमने ये नाम क्यों दिया था इमेज टू, इमेज थ्री, इमेज फोर, क्योंकि ये एप्पल जो है सीट वन के जो फिल्टर डाटा है वो कितने नंबर रो में है, तो दो नंबर रो में है। तो हमें क्या चाहिए, हमें इसका रो नंबर निकालना है। तो कोड में जाएंगे और इसके जगह पे हम करेंगे row number equal to replace application dot caller comma, इसमें से क्या डिलीट करना है मुझे, इमेज, क्योंकि हमने नाम क्या रखा है इमेज, कॉमा इसको क्या करना है, ब्लैंक कर देना है, राइट। अब आप यहां पे कीजिए स्टॉप कर दीजिए और यहां पे चलिए और इसको रन कीजिए। जब इस पे हम क्लिक करेंगे तो अभी आप क्लिक करेंगे तो यहां देखिए रो नंबर क्या आ रहा है, यहां पर देखिएगा जो व्हाइट में इसके नीचे आ रहा है रो नंबर दो आ रहा है, लेकिन इसमें एक मिस्टेक देख रहे हैं क्या हो रहा है, ये जो दो लिखा हुआ है उसके दोनों साइड में डबल कोट लगा हुआ है। डबल कोट से मतलब क्या हुआ, ये टेक्स्ट वैल्यू है यानी स्ट्रिंग है। इसको हमें क्या करना है, इंटीजर में कन्वर्ट करना है। तो इंटीजर में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना होगा, दो तरीका है, या तो आप यहाँ पे वैल्यू लिख दीजिए, राइट, या वैल्यू नहीं लिखना चाहते हैं तो क्या करेंगे हम, हम यहाँ पे करेंगे dim row number as a integer, right. अब अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो अभी आप रो नंबर की वैल्यू देखिए तो क्या आ रहा है, दो आ रहा है, क्योंकि इसको हमने नंबर में कन्वर्ट किया है, राइट। ओके, अब ये बताइए अगर आपको यहाँ पे रो नंबर निकल गया तब तो आप डाटा यहाँ से उठाकर यहाँ पे डाल सकते हो, राइट। चलिए तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले निकालेंगे क्या, न्यू रो, क्योंकि इसमें जहाँ डाटा आपको ऐड करना है उसका रो नंबर आपको पता होना चाहिए ना, तो इसका भी तो एक नया रो निकालना है आपको। तो आप यहाँ कर रहे हो new row equal to sheet four dot range K and rows dot rows dot count dot end Excel up dot row plus one. आप यहाँ पे क्या किए, एक नया रो ले लेंगे। नया रो लेने के बाद क्या करेंगे हम, हम यहाँ पे क्या करेंगे, सीट फोर डॉट रेंज के, यानी के में हमें डाटा चाहिए, सॉरी के नहीं जे में हमें डाटा चाहिए पहला, तो जे करेंगे एंड रो नंबर कौन सा होगा, तो रो नंबर हमारा न्यू रो होगा, इज इक्वल टू इसमें कौन सा डाटा आना चाहिए, तो सीट वन का के कॉलम का डाटा आना चाहिए। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, sheet one dot range K and row number कौन सा होगा, तो अभी हमने आपको बताया कि यहाँ से हम रो नंबर निकाल रहे हैं कि ये जो रो नंबर यहाँ पे निकला है वो उसी सीट का है, तो हम यहाँ पे करेंगे रो नंबर डॉट वैल्यू। अब इसी को आप कॉपी कर लीजिए, आप लूप के थ्रू भी कर सकते हैं या एक एक करके, क्योंकि यहाँ पे मात्र तीन चार कोड लिखने हैं, चार ही कोड लिखने हैं, तो मैं चार डाल रहा हूँ। जे के बाद क्या होगा, ये के होगा और यहाँ पे क्या होगा, एल होगा, क्योंकि इसमें कौन है, एल है। उसके बाद फिर से इसे हम पेस्ट करेंगे और यहाँ पे करेंगे के के बाद एल हो जाएगा और ये हो जाएगा हमारा एम, और उसके बाद क्या होगा, ये हो जाएगा एम और ये हो जाएगा हमारा एन। ये समझिए ये क्या है, बेसिकली ये वाला जो डाटा है ये डाटा कहाँ का है, सीट फोर, सीट वन का है, मतलब यहाँ का है। तो यहाँ क्या था, K L M N, K L M N और यहाँ पे जे के एल एम, तो यहाँ पे क्या था, जे के एल एम। और क्वांटिटी और टोटल यहाँ पे क्या आना चाहिए, सीट फोर, इसी को पेस्ट कीजिए एक बार और इसको डिलीट कर देते हैं। अब सीट फोर के किसमें क्वांटिटी चाहिए, एन नंबर में, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, N and new row equal to one, और फिर इसमें ओ में क्या चाहिए, कैलकुलेशन, तो यहाँ पे ओ है तो इसको कर देंगे ओ, और यहाँ पर क्या डालेंगे हम, यहाँ पे डालेंगे एन, एन मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई कौन सा, किसमें, हमारा ये जो आइटम प्राइस है किसमें, एल में है, तो हम इसको मल्टीप्लाई करके इसको कर देंगे एल, राइट। अब मान लीजिए कि इसको यहाँ से ले जाइए, ओके, सिंटेक्स एरर कहीं आ रहा है, sheet four range, sheet four range N and new row, अच्छा ये इक्वल टू आ गया, ओके। अब इसको हम फिर से यहाँ से ले जाते हैं और रन करते हैं, तो अभी देखिए क्या होगा, डेबुक चलते हैं। ये एप्लीकेशन डॉट कॉलर इसलिए आया क्योंकि हमने उस पर क्लिक नहीं किया, जब तक आप इमेज पे डायरेक्ट क्लिक नहीं करोगे तब तक नहीं होगा, राइट। ओके, ये जैसे इसको आप डिलीट कर दीजिए दोबारा से, और मैंने इस पे जैसे ही क्लिक किया तो देखिए क्या हुआ। अच्छा एक चीज और देखिए, ये बार बार इस कोड पे आ रहा है ना, वर्कशीट इवेंट पे, हम चाहते हैं कि ये इस पे बार बार ना जाए, फाइन। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अब हमारा काम हो गया है, एफेक्ट करके बाहर निकल जाते हैं। यहाँ पे हम कर देंगे application dot enable events equal to false, और यहाँ पे हम कर देंगे सबसे लास्ट में application dot enable dot enable event equal to true. अब इससे बेनिफिट क्या होगा कि जब आप दूसरा आइटम ऐड करेंगे तो देखिए अब वो कोड जो है ना बार बार वहाँ नहीं जा रहे हैं ना, जो सीट वर्कबुक में इस वाले कोड में जो बार बार जा रहे थे यहाँ पे आप नहीं जाएँगे। अब इसको रन करेंगे और ये खत्म हो गया। यहाँ पे दूसरा आइटम आ गया, तीसरे में करेंगे तो तीसरा आइटम हो गया, चौथा, पांचवा, छठा। बट इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है, मान लीजिए कि एप्पल है, एप्पल पे हमने दोबारा क्लिक किया तो ये क्या हुआ, एप्पल नीचे ऐड हो गया, जबकि इसमें क्या होना चाहिए, क्वांटिटी क्या हो जाना चाहिए था, दो हो जाना चाहिए था। तो ये हम कैसे पता करेंगे, तो हमें ये पता करना होगा कि सबसे पहले तो जिस पे हम क्लिक कर रहे हैं उस फ्रूट का नाम क्या है, ये हमें पता करना है। तो फ्रूट का नाम हमें कैसे पता चलेगा, चलिए तो यहाँ पे हम बताते हैं। यहाँ पे करेंगे item name equal to sheet one dot range. Sheet one क्या है, इसमें, इसमें आइटम नेम किस नंबर कॉलम में है, एल में है, तो यहाँ पे करेंगे एल एंड कौन सा रो नंबर, तो रो नंबर यहाँ पे है, राइट, तो यहाँ पे करेंगे रो नंबर। इसके बाद इस आइटम को हम कहाँ फाइंड करेंगे, इस वाले आइटम में फाइंड करेंगे कि इसमें कहीं अवेलेबल तो नहीं है, राइट। अब मान लीजिए कि इसको पहले डिलीट कर दीजिए। अब यहाँ पे करेंगे set find item equal to sheet four dot column, column number कितना है ये, ये आई एप्पल जो है ये कितने नंबर कॉलम में है, इसका कॉलम नंबर निकाल के देख लेते हैं, ग्यारह नंबर है, राइट। तो कॉलम ग्यारह डॉट फाइंड, फाइंड क्या करना है, तो item name comma excel values comma excel whole. उसके बाद कहेंगे if find item is nothing, मतलब कि अगर आइटम नहीं मिला देन क्लोज करेंगे। अब इसमें क्या होगा, अभी क्या होगा देखिए, अभी अगर हम एप्पल पे क्लिक करेंगे तो कोई आइटम ऐड ही नहीं होगा। क्यों नहीं आइटम ऐड होगा? क्योंकि अगर इसको रन करके दोबारा पे क्लिक करेंगे तो देखिए फाइंड आइटम नथिंग नहीं है, मतलब आइटम मिल गया है तभी तो यहाँ पे एप्पल लिखा हुआ आ रहा है ना। तो अगर आइटम मिल जाए तो क्या हो, तो यहाँ पे करना होगा एल्स, और ये जो कोड है इस कोड को आप कॉपी कर लेंगे, ठीक है। और न्यू रो के जगह पे क्या कर देंगे हम, हम यहाँ पे कौन सा आइटम चाहिए, जो यहाँ पे हमने फाइंड आइटम किया है उसका रो चाहिए, तो यहाँ पे क्या करेंगे फाइंड आइटम डॉट रो, और यहाँ पे भी कर देंगे हम फाइंड आइटम डॉट रो, यानी जहाँ जहाँ न्यू रो है वहाँ पे क्या कर देंगे फाइंड आइटम डॉट रो और फाइंड आइटम डॉट रो, राइट। अब इसको आप रन कीजिए और दोबारा से एक बार रन करते हैं। अब मान लीजिए जैसे ही आपने एप्पल पे क्लिक किया तो जैसे क्या हुआ, नथिंग है, नथिंग नहीं है तो ये नए आइटम में नहीं गया ऐड होने, नया रो में ऐड होने नहीं गया। ये क्या हुआ, सिंपल सीट फोर के range N and find item dot row में क्या हो, वन प्लस हो जाए। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसी को कॉपी करके और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और प्लस वन कर देंगे, राइट। अब जैसे ही आप इस पे रन किए तो क्या हुआ, यहाँ पे दो हो गया, और जब लेकिन कैलकुलेशन नहीं हुआ है तो जैसे ही आप दोबारा इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कैलकुलेशन हो गया, राइट। अब आप यहाँ पे चलिए और इसको रन कीजिए। अब यहाँ पे जिस भी आइटम में ऐड करेंगे देखिएगा यहाँ पे क्वांटिटी केवल बढ़ रहा है। जैसे सपोज मान लीजिए कि पियर्स में हम चेंज कर रहे हैं, तो पियर्स में जब चेंज कर रहे हैं तो देखिए क्वांटिटी बढ़ता जा रहा है, राइट। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे जो मेन क्या है कि जैसे क्लास मॉड्यूल हमने userform में बनाया है उसी तरह का कोड यहाँ पे एक सब मॉड्यूल ही बनाना है। सपोज दैट मान लीजिए हमने यहाँ पे वेजिटेबल पे क्लिक किया तो ये क्या हुआ, लेकिन एटलीस्ट इमेज जो है यहाँ पे जितने इमेज है पहले वाले वो तो डिलीट हो जाने चाहिए ना। तो आपको याद होगा कि हमने यहाँ पे कोड जो है यहाँ पे ये हमने रख रखा है, राइट। तो सबसे पहले तो इसको डिलीट कीजिए और यहाँ पे पहले इस सबको डिलीट कीजिए पहले। अब यहाँ पे फ्रूट पे क्लिक किया तो अभी केवल आया फ्रूट, मतलब क्या है कि इसके पहले जो इंसर्ट है उसको डिलीट होना चाहिए। तो ये जो कोड हमने किया था वो डिलीट के लिए ही किया था। तो अब हम क्या करेंगे, लास्ट रो हम निकालेंगे किसका, के नाइन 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 का, यानी इसमें कोई भी फिल्टर वगैरह होने से पहले यहाँ पे जितने हैं आइटम उतने इमेज होंगे, उतने इमेज को हमें डिलीट करने हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक लूप चलाएँगे। तो लूप कैसे चलाएँगे, तो यहाँ पे देखिए लास्ट रो हमने पहले निकाला सीट वन का, फिर, फिर image number one to last row minus one. तो यहाँ पे वन से ना करके हम क्या करेंगे, टू टू लास्ट रो कर दीजिए।
राइट। क्योंकि यहाँ पे वन माइन वन से लेके लास्ट माइनस वन इसलिए किया गया था क्योंकि यूजर फॉर्म में हमने वन से स्टार्ट किया था उसका नाम। अब यहाँ पे ये सब हटा देंगे हम, इसकी जरूरत नहीं है। यहाँ पे सिंपली करेंगे सीट फोर डॉट शेप्स और शेप का नाम क्या था, I M G and image number dot delete, ये डिलीट हो गया। अब सपोज इट मान लीजिए अब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये क्या हुआ, पहले वाला फोटो जो है उसको डिलीट कर देगा, दूसरा फोटो इंसर्ट कर देगा। बट सपोज दैट मान लीजिए कि आपके, आपने पहली बार स्टार्ट किया, यहाँ पे कोई इमेज नहीं है, अब आपने इस पे फ्रूट किया तो एरर आएगा। ये एरर इसलिए आ रहा है कि ये शेप को डिलीट करने तो जा रहा है, लेकिन क्या हो रहा है, यहाँ पे कोई इसको शेप मिला ही नहीं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ऑन एरर रिज्यूम नेक्स्ट। अब आप इसको दोबारा से फ्रूट पे क्लिक कीजिए तो ये आ गया, कोई एरर नहीं आया। यहाँ से आप सारे आइटम को डिलीट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे एक सेव का बटन बना लीजिए कि जैसे ही सेव करें तो ये सारा आपका डिलीट हो जाए, राइट। सेव या रीसेट वगैरह करना हो तो इसको डिलीट हो जाए केवल। तो ये सिंपल सा है, यहाँ से लेके यहाँ तक रेंज लीजिए और उसको कर दीजिए क्या, क्लियर कंटेंट, दैट्स इट। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please comment, like and share करना ना भूलें। और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें और कोई फीडबैक हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर डालें। तो चलिए इसी के साथ धन्यवाद।